नमश्कार आज यह संडंडे और आज मैं आपके लिए लेकाया हूँ अत्यत्म कविसरी हर संड़े को मैं आपके लिए अत्यत्म कविसरी लेके आते हूँ आज अपन बात करेंगे लिए भग Ci गणेश के बारे में कुछ रोचपतक हुज जो आप नहीं जानते हों अभी तक इनके बारे में आपको पता नहीं होगा, आज मैं भगवान स्री गणेश के बारे में कुछ इसे रोचतत्य मैं आपको बताऊँगा, आईए, देखते हैं इसे क्या रोचतत्य हैं, जो देखते हैं, आईए जापान में भगवान स्री गणेश को 250 मंदिर हैं, आपने कभी सोचा है, जापान में भगवान स्री गणेश के मंदिर हैं, जी हाँ, 250 मंदिर है, जापान में भगवान स्री गणेश के, सेकर्ड जापान में बगवान स्री गरेश को कंजी टेन के नाम से भी जाना जाता है नोट करना ये कंजी टेन के नाम से भी जाना जाता है वहाँ बगवान स्री गरेश को सोभागिय और खुशों लाने वाले देवता माने जाते हैं जापान में थर्ड दिल्ली में आयरलेंट एम्ब्रै एक देस्य डिल्ली में की करएलयक दिल्ली मेंसी जाहां राज़ी दूत घेला बेड़ते। वहां यह पूरे विंजों की इकलगोती एंडिया में जहां परविषद्वार पर स्री गनेश की मूर्ती इस्तपित की गई है। देखिए कितना रोचक तक्ति है आरलेंड के एम्बेंसी के परवेस दोर पर स्री गनेश की मूर्ती इस्तापिट की गए देखिए नमबर फॉर्थ अमेरिका के सिलिकोन वेली में स्री गनेश को मुख्यो देवता माना है अमेरिका के सिलिकोन वेली में स्री गनेश भगवान को मुख्यो देवता माना गया क्यों क्यों क्योंकि स्री गनेश का मुख्य वाहन मुशक है और सौप्ट्वेर इंजिनियर भी मौस का इस्तमाल करते हैं जो एक मुशक का रूप है देखिया आप अमेरिका तक में भागवान स्री गनेश काल नंका बसता है यो इसे कुछ वारी रोचक तत्य temps है जो देखिय आपके सामने आच नम्बर 5, भागवान स्री गनेश ग्रीक देश के सिक्क्यूअ तर भी अपने करनशी के नोट पर भी श्री ग्रंध की तस्वीर होती अब देख आप इंडोनेशिया अपने इंडिया के पास ही वाहब बीज़ जो करनशी चलती है ना उसके लग्वान ज्री ग्नेश की मुर्ती तस्वी लगह हुआ देखिया नमबर सेवन वेदिक मान्यतरों के अनुसार भगवान सी गनेश करीड दस हजार साल पिले प्रकट हुए थे वेदिक मान्यतारों वेदों में लिका हुआ है कि भगवान स्रीक गनेश 10-4 साल पिले प्रकट हुए थे वेदों में इन्हें नमो गणव्यो गणपती के नाम से भी चाना जाता है और इनको वेदों में कहा गया यह मुश्किनों को खत्म करने वाले देवता माने गए हैं वे अभी तक नहीं जानते हैं आज मैंने आपको बताए हैं इसी के साथ आज यहीं मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें कमेंड करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही आने वाले वीडियो में आपके लिए आगे मिलाता रहूंगा